अब लोगों की जो ट्रेडिंग जर्णी है जर्णी ऑफ वेल्थ क्रियेशन वो बड़े ही अच्छे तरीके से चल रही होगी तो दोस्तों आज मार्केट में काफी अपन डाउंस रहे मार्केट नेगिटीव नोट पे उपन होई थी तो कल भी ऐसा लगता है तो एक बार स्टोक डिसकस करने से पहले एक बार निफ्टी की का और पेंग की निफ्टी का चार्ट देखते हैं और थैंक्यू बोलना चाहूंगा सबसे पहले ज अब लोगों के लाइक्स और आप लोगों के कमेंट्स हमारे लिए अपने चैनल के लिए उक्सीजन है तो प्लीज ये उक्सीजन की सप्लाई का चलो रुखे हैं दोस्तों और हम डिसकस करते रहेंगे कुछ ऐसे स्टोक्स जो आपके पोर्फोलियो में मेरे पोर्फोलियो म यहां पर आप आरा सही में भी देख सकते एक डाउन साइड का वीव लग रहा है अब देखने वाली चीज क्या है डेली चैनल पर आपको बताना चाहूंगा अगर डेली के अडल देखोगे यह जो एक लेवल है क्या यहां पर रुखेगी क्या यहां पर रुखेगी एक चीज है हमारा सपोर्ट यहां पर है 18,375 यह हमारा सपोर्ट है यह लगा हुआ है तो यह लए इस को ब्रेक करती है इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करती है क्या इस ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लेके ओपर चली जाएगी यह भी देखने की ची जो लोग इसेल साइड में बैठे हैं तो उनको अगरुचुलेस्टन्स है सेम चीज बैंक निफ्टी में भी देख लेते हैं दोस्तों अब बैंक निफ्टी में डेली में देखो रफ कि नई ये में हैं अच्छा है बट कर सकते हो यहां पर की बैंक निफ्टी डउनझा सकता है आज भी आप देखjack के बहुत सरे स्टोक्स सेल आइड में थे में अच्छ प्र एंग पेला है पैसा मिला है इनको और सारे मुस्ट लीदे को मेजर स्टोक से CDFC बैंक, SBI बैंक, दोनों कि दिने डाउन है, दो परसेंट से ज़्यादा डाउन है, तो अगले कुछ दिनों में गिरावट, इन दोनों स्टोक में गिरावट मिल सकती है अपने को, और Nifty, Bank Nifty दोनों में पढ़ना उसके लिए, तो इसलिए हम जो स्टोक आप डिसक्स करने वाले ना, उनको पहले कलना, मार्केट उपन होने से पहले 15-30 मिनट के लिए वेट करना, उसके बाद ही एंट्री लेना, पहले एंट्री मतले ना, हम इनको ना वाचलिस्ट में रख सकते हैं पहले, उसके नाम पर मैंने एक रिल अप्लोड की थी, प्रकास इंडिस्ट्री के आज तो पैर में गरीबन 12 बजे के आसपास, तो वहां से तो ये एक रुपया उपर है अभी, तो 60 रुपय पे था, एक रुपया पचास पैसे उपर है उस लेवल से, बट मेरे को फिर भी लगता है कि ए और सो ये लेवल बहुपयने है उस लेवल बहुफ इंपोर необходимо अपने लिए, तो इस अगर इसके ऊपर जाता है, तो अपने को ओ न 3 week to 5 week 6 week में ये अपने को न 30 to 50% की रेटन दे सकता है 30 to 50% की रेटन ये स्टोक दे सकता है कफी अच्छी फोर्मेशन इसमें लग रही यहां पर ये इसके उपर हो जाएगा तो इस कप और हैंडल का भी ब्रेक आउट बनेगा दोस्तों तो ये बहुत ही देखने वाला और एक्शन बाद स्टोक हो सकता है अगले एक से दो महीने में तो प्रकास इंडिस्ट्री को आप अपनी वाचिस्ट में रखिए और जब इसके उपर ट्रेंड होना स्टार्ट हो जाए तो भाई भी कर सकते हैं विद्व प्रोपर स्टोक लोस अभी के लिए स्टोक लोस हम 56 लग रही है क्या यह एक देखो यह दो रोनिंग चोटे रोंडिंग बोटम का ब्रेक आउट हुआ यहां पर ब्रेक आउट के बाद यह फर्स्ट आर्गेट आ गया है अमने कभी शेर किया था प्राइम ग्रूप में उसके बाद यह फर्स्ट आर्गेट आच अब सेकेंड का यह फिर पे tolerance लग रहा है कि अगहर लग रहा है अगर लग राह है आपको तो हम इसमें एंट्रि ले सकते हैं है तो GB 10 के राउंड एट कर रहा हमएं दे लेना चाहेंगे दिना तो 418 का अभ हम हम कृंदरे लाइप सफेस से में हैं बाकर 2010 कर दोस्तों महंलेट देखो एक से चार एक वीक में दनी दो तीन चार वीक के अंदर 20% ग्रेटन दे सकता स्टोक काफी अच्छा जा रहा है अभी यहां से नेक्स्टोक दोस्तो हिमत सिंग अब देखिए हिमत सिंग की बात देखिए अब आपको यहां वे देखो एक्छली यह लाइन ना बहुत ज़्यादा लग गई है यह मैं आपके एक्छली मैं कुछ कर रहा था इस पर काम एक मेर को यह ब्रेक आउट नजर आया क्या है इस ब्र करते हैं इसको टोप को मीट करते हैं कि इसको थोड़ा सा एनलाज करते हैं दो स्कों इन दो टोप्स को मीट करी यह ट्रेन लेन बहुत अच्छा प्रेक आउट आज का वोल्यूम देखिए अप इतना वोल्यूम है पिछले कुछ दिनों में आपको नजर नहीं आएगा राउंडिंग बोटम भी बन सकता है क्या यह देखने की चीज है क्या यह एक राउंडिंग बोटम भी बन सकता है क्या विकन सी आने वाले समय में इसका पता लगने वाला है आने वाले समय में इसका पता लगने वाला है 94 पे अभी ट्रेड कर रहा है हम यह वाला स्टोप लोस रखेंगे 85 का 85 को स्टोप लोस के साथ हम इसमें छोटा जो शोट टर्म के लिए ट्रेड करना चाहते हैं एक से दो वीक के लिए 97102 और 1010 110 इन टार्गेट के लिए हम नहीं यह जो ट्रेलिंग स्टोप लोस है रैड कलर इसको धीरे धीरे करके ऊपर लेके जाना दोस्तों में यह ट्रेलिंग स्टोप लोस हमारे लिए बहुत इंपोर्टेंट है स्टोप लोस के बिना कभी भी ट्रेड ना करे और स्टोप लोस आपके डिफाइन होना ची है आपके इस लिए इतना रिस्क में ले सकता हूं रिस्क डिफाइन योगा तो प्रूफिट नहीं मिलेगा दोस्तों नेक्स्टोक है आज की वीडियो का लास्टोक है टिप्स इंडस्ट्री टिप्स इंडस्ट्री में देखो अपने को यह ट्रेंड लाइन है यहां पर कितने सारी केंडल्स एक साथ बनी हुई है और इसी रेंज में थी ब्रेक आउट नहीं है तो ब्रेक डाउन मिला लोगों को अब यह देखो यहां पर breakout है अच्छे volume के साथ RSI भी बड़ा अच्छा लग रहा है यहां पर तो अब 189,190 के around trade कर रहा है stock हमको एक बार यह लें तो रोज करने हैं यह range है 198,199 की range है यहां से बार निकलेंगे तो यहां से काफी open space नजरा रहा है 210 के बाद यह है 225 और 235 इन target के लिए निमेश कर सकते हो प्रडक्स में जादा मिले आपको है आपके पास तो 260 के लिए भी आप जा सकते हो stock के अंदर tips industry के अंदर अब रेंज के बाद 189 पे trade कर रहा है हमने stock close रखना है इस रेंज का यह इस रेंज से बार निकलाता है को यह बहुत अच्छी रेंज इस रेंज से बार निकलाता तो यह रेंज हमारा इंस्टाग्राम का चैनल दोस्तों टेलेग्राम का तो 2937 दोस्त हैं यहां पर जुड़े हुए है डे टाइम में देखो यहां पर मैंने आपके साथ शेर भी किया है 1227 यहां पर शेर किया है मैंने आपके साथ प्रकाश इंडेस्ट्रीज को वहां से एक रुपय ऊपर सब्सक्राइब कर सकते हैं स्विंग ट्रेडिंग के लिए नेक्स्ट फ्यू वीक्स के लिए को मुझे आपकी कमेंट से लर्निंग मिलती है तो मैं चाहूंगा कि हमारी लर्निंग आगे बढ़ती रहे दोस्तों हम स्टोप डिसकस करते हैं आपके भले के लिए मैं नहीं चाहता कि किसी जो भी दोस यहां पर फोलो कर रहा किसी का लोस हो और अंडिफेंड लोस हो लोस क यह बारत हम फिर मिलेंगे दोस्तों